Menopause में हमारी बॉडी में ईस्ट्रोजन और प्रोजेस्ट्रॉन हार्मोन्स कम हो जाते हैं और MENOPAUSE के बाद इन हार्मोन्स की डेफिशिएंसी के करके बोन्स को कमज़ोर होने को हम ऑस्टियोपोरोसिस कहते हैं। हमारी हड्डियों में मैक्सिमम कैल्शियम डिपॉजिट थर्टीज़ की एज तक होता है, तो यंग बच्चों में, यंग एडल्ट्स में मिल्क का इंटेक या कैल्शियम का इंटेक अच्छा रखना चाहिए ताकि हमारा बोन में कैल्शियम का बैंक होता है, वो बैंक अगर फुल होगा तो आपको कमज़ोरी कम आएगी। जो कैल्शियम सप्लीमेंट्स आप लेते हो, अगर तो आप एक्सेस में नहीं ले रहे, अप टू 1000 मिलीग्राम ले रहे हो, तो उससे स्टोन बनने का कोई रिस्क नहीं है।
नमस्कार, Sehatnama देख रहे सभी दर्शकों का स्वागत। सबसे पहले गुजारिश, Sehatnama को सब्सक्राइब अगर अभी तक नहीं किया है तो सब्सक्राइब ज़रूर करिए। और आज एक बार फिर MENOPAUSE सीरीज़ के तहत MENOPAUSE के दौरान हड्डियां कमज़ोर हो जाती हैं, क्योंकि पीरियड्स होने हैं तो MENOPAUSE भी होने हैं हर महिला को। सो हड्डियां कमज़ोर हो जाती हैं, फ्रैक्चर बढ़ जाते हैं, उनसे बचने के लिए क्या करें हमें बता रही हैं dr Seema Sharma.
Menopause, जैसे हमने पहले भी डिस्कस किया है कि MENOPAUSE में हमारी बॉडी में ईस्ट्रोजन और प्रोजेस्ट्रॉन हार्मोन्स कम हो जाते हैं और MENOPAUSE के बाद इन हार्मोन्स की डेफिशिएंसी के करके बोन्स को कमज़ोर होने को हम ऑस्टियोपोरोसिस कहते हैं। और जो ऑस्टियोपोरोसिस की प्रॉब्लम है वो मीनोपॉजल लेडीज़ को काफ़ी परेशान करती है, टू द ट्यून कि लाखों ऐसे लोग हैं या महिलाएं हैं जिनमें फ्रैक्चर्स पाए जाते हैं और ये जो बोन्स की वीकनेस या जिसको मैं ऑस्टियोपोरोसिस कह रही हूँ, वो कंडीशन डायग्नोज ही फ्रैक्चर के बाद होती है। क्यों होती है कमी? क्योंकि बोन्स वीक हो जाती हैं, उनके अंदर कैल्शियम की डेफिशिएंसी हो जाती है। वाई? क्योंकि ये ईस्ट्रोजन और प्रोजेस्ट्रॉन हार्मोन्स बोन्स को स्ट्रेंथन करने में बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं। तो MENOPAUSE के बाद इन हार्मोन्स की डेफिशिएंसी से बोन्स वीक हो जाती हैं। अपनी बोन्स को पहले से ही स्ट्रॉन्ग बनाएं तो उनमें जो कमज़ोरी है वो कम आएगी। तो बोन्स को हम पहले से ही कैसे मजबूत कर सकते हैं? अ, जो आपका मैक्सिमम बोन मास है वो थर्टीज़ की एज तक बनता है। इसका मतलब कि हमारी हड्डियों में मैक्सिमम कैल्शियम डिपॉजिट थर्टीज़ की एज तक होता है। तो यंग बच्चों में, यंग एडल्ट्स में मिल्क का इंटेक या कैल्शियम का इंटेक अच्छा रखना चाहिए ताकि हमारा बोन में कैल्शियम का बैंक होता है, वो बैंक अगर फुल होगा तो आपको कमज़ोरी कम आएगी। अगर आपके लाइफस्टाइल ऐसा है कि आप शुरू से ही दूध नहीं लेते हैं या कैल्शियम रिच जो चीज़ें हैं उनको अवॉइड करते हैं, तो ऑलरेडी आपकी बोन्स जो हैं वो कैल्शियम से रहित हैं और बाद में फिर उनमें कमज़ोरी ज़्यादा आ जाएगी। तो इसलिए कैल्शियम, विटामिन डी दो एक ऐसी चीज़ें हैं कि जो हमारी bones ko strong रखने में हमारी हेल्प करती हैं। दूसरी चीज़ है हमारा लाइफस्टाइल। अगर आपका लाइफस्टाइल एक्टिव है, आपने अपने वेट को जो रिक्वायर्ड वेट है उस पर मेंटेन करके रखा हुआ है और आप फिज़िकली फिट हैं, मतलब आप डेली 30-40 मिनट्स की वॉक या एक्सरसाइज या गार्डनिंग या कोई भी फिज़िकल एक्टिविटी करते हैं तो उससे आपकी बोन्स की स्ट्रेंथ जो है वो मेंटेन रहती है। तो अपनी लाइफस्टाइल को हेल्दी रख के, डाइट को हेल्दी रख के आप अपनी ऑस्टियोपोरोसिस को प्रिवेंट कर सकते हैं। कैल्शियम सप्लीमेंट्स हम लोग लेडीज़ को एज डॉक्टर्स प्रेगनेंसी में ज़रूर प्रिस्क्राइब करते हैं। वो टाइम है जब हर महिला को कैल्शियम सप्लीमेंट करना चाहिए, क्योंकि आपके अंदर बेबी ग्रो कर रहा है, बेबी की बोन्स बननी है और वो सारा आपकी बॉडी से कैल्शियम बेबी तक चला जाता है, आपकी बोन्स वीक हो जाती हैं अगर आपने प्रेगनेंसी में कैल्शियम नहीं लिया। उसके बाद जब कोई भी महिला 40 ईयर्स से ऊपर एज ग्रुप में आती है तो उसको कैल्शियम सप्लीमेंट लेने चाहिए। अदरवाइज़ क्या होगा कि आपकी लेग्स पेन होएगी, आपकी बैक दुखेगी, बॉडी एक होगी, आपको नहीं पता लगेगा क्यों है। वन फाइन डे जब हम कभी गिर गए और हमारा फ्रैक्चर हुआ, एक्सरे हुआ, फिर पता चला कि हमें तो ऑस्टियोपोरोसिस हो गया है। तो जब हम ऑस्टियोपोरोसिस की बात करते हैं, इट हैज़ बीन सीन कि रिस्ट का फ्रैक्चर, हिप का फ्रैक्चर, स्पाइन का fracture is very common in ladies who suffer from osteoporosis. इसलिए 40 के ऊपर के एज ग्रुप के महिलाओं को कहा जाता है आप अपना कैल्शियम रेगुलर सप्लीमेंट करिए। Nearly 1000 milligram calcium on an average her lady को डेली लेना चाहिए। हर लेडी को किसी भी फॉर्म में ले सकते हैं। आपको 1 लीटर मिल्क 1000 मिलीग्राम कैल्शियम देता है, पर अब 1 लीटर मिल्क पीना, 1 किलो दूध पीना हर किसी के बस का नहीं है। सो सेफेस्ट है कि आप एक कैल्शियम की टेबलेट खाइए, वो आपको 500 मिलीग्राम कैल्शियम देती है। साथ में आप दही ले सकते हैं, आप दूध ले सकते हैं, आप पनीर ले सकते हैं और आपको ब्रोकली जैसी जो वेजिटेबल्स हैं वो भी कैल्शियम का रिच सोर्स हैं। फिर आप मखाने ले सकते हैं जिनको फॉक्स नट्स कहते हैं, वो भी कैल्शियम का एक अच्छा सोर्स है। तो डाइटरी सोर्स को भी यूज़ करिए और आप सप्लीमेंट भी ले सकते हैं। एक बहुत मिसकंसेप्शन है या धारणा है आम तौर पे इंडिया में लोगों की कि अगर हम कैल्शियम एक्सेस में खाएंगे तो हमारी पथरी बन जाएगी, या जिन लोगों को गॉल ब्लैडर में भी स्टोन है वो भी कैल्शियम खाना अवॉइड करते हैं। तो देखिए ऐसा है कि जो कैल्शियम सप्लीमेंट्स आप लेते हो, अगर तो आप एक्सेस में नहीं ले रहे, अप टू 1000 मिलीग्राम ले रहे हो, तो उससे स्टोन बनने का कोई रिस्क नहीं है। बट ऑफ कोर्स अगर आप 2000 मिलीग्राम से ज़्यादा कैल्शियम ले रहे हैं या ऑलरेडी आपको यूरिनरी स्टोन की हिस्ट्री है, तो आपको अपने डॉक्टर की गाइडेंस के बिना फिर कैल्शियम नहीं लेना चाहिए। So you should take the supplement under doctor's advice. अपने आप मत लीजिए, एक बार अपने डॉक्टर को मिलिए, अपना हेल्थ असेसमेंट कराइए, फिर मेडिसिन खाइए।
सपोज़ किसी को फ्रैक्चर हो रहा है और ऑस्टियोपोरोसिस पता चला है, तो उसको करेक्ट करने के लिए बहुत सारी मेडिसिन्स जो हैं वो अवेलेबल हैं। Simplest calcium and vitamin D है ना। हम कहते हैं कि विटामिन डी का बहुत इंपॉर्टेंट रोल है हमारी बोन हेल्थ में। तो विटामिन डी की जो प्रोडक्शन है हमारी बॉडी में कैसे होती है? सनलाइट में होती है, आपकी स्किन में होती है। अगर आप अपने आप को धूप में थोड़ी देर एक्सपोजर देते हैं तो आपकी बॉडी में विटामिन डी का सिंथेसिस होता है। अब हो क्या गया कि हम सबका लाइफस्टाइल इंडोर हो गया, हम वर्क फ्रॉम होम कर, करते हैं और 24 घंटे कमरों के अंदर बैठे रहते हैं और सनलाइट में जाते ही नहीं है। As a result vitamin D की डेफिशिएंसी हो रही है। So vitamin D nearly 800 unit daily हर महिला को चाहिए। तो आप महीने में अगर एक बारी 60,000 इंटरनेशनल यूनिट्स विटामिन डी लेते हैं, आपकी महीने की रिक्वायरमेंट पूरी हो जाती है। तो ऑस्टियोपोरोसिस करेक्ट करने के लिए कैल्शियम, विटामिन डी, फिर कुछ हम हार्मोन रिप्लेसमेंट थेरेपी भी कुछ महिलाओं को ऑफर करते हैं, जिसमें हम ईस्ट्रोजन और प्रोजेस्ट्रॉन का कॉम्बिनेशन देते हैं, जिससे कि आपकी बोन हेल्थ जो है वो रिस्टोर हो। Then there are other medicines also available in the form of uh, some supplements जो कि आपके ऑर्थोपेडिक्स के डॉक्टर या Gynecologist आपको एडवाइस कर सकते हैं। सो मेडिकल ट्रीटमेंट से ऑस्टियोपोरोसिस को रिकवर किया जा सकता है।